पी बार काउंसिल की अध्यक्षर दर्वेश यादो को श्रद्धांजली देने एटा पहुंचे शिपाल सिंग यादों ने दर्वेश यादो के परजनों से मुलाकात की और दुख की इस घड़ी में उन्हें धांडस बदाया उन्होंने कहा कि भरष्टा चार बढ़ रहा है न्याए लोगों को नहीं मिल रहा है और अपराध्यों के होसले पूरी तरह बुलन उन्होंने कहा कि प्रदेश में बढ़ते क्राइम को लेकर वो सीम से मिलेंगे सीम नहीं सुनेंगे तो राजपाल भी नहीं सुनेंगे तो वो सड़कों पर उतरेंगे दर्वेश की हत्या ह ही है और अगर न्याएं नहीं मिला तो इसकी सीविया इजाज होनी चाहिए और यह तो देखे कितना जब जुम्हिनार पर कितना बड़ा पर बार कांसल कि प्रदेश अठीज और दिन दाहारे इदा देश में बीजेपी की दोबारा सरकार बनने की खुशिन में अखिल भारती वैश एकता परिशद और ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज वेलफेर एसोसीश